micro:bit से हम फिज़िकल सर्किट्स भी कंट्रोल कर सकते हैं। इस पहले प्रोजेक्ट में हमने micro:bit को एक LED से कनेक्ट किया है और एक सिंपल प्रोग्राम के थ्रू हमने micro:bit को एक स्विच में कन्वर्ट कर दिया है कि बटन ए दबाओ तो LED on हो जाती है और बटन बी दबाओ तो LED off हो जाती है। इसी प्रोग्राम को हम कोड के थ्रू थोड़ा और एनहेंस कर सकते हैं कि बटन ए दबाओ तो LED जो है वो पाँच बार ब्लिंक करेगी। इस किस्म के प्रोजेक्ट्स को समझने के लिए टिंकर कैड जो वेबसाइट है टिंकर कैड डॉट कॉम, वो एक बेटर ऑप्शन है क्योंकि यहाँ पर हम सर्किट्स में और चीज़ें सिमुलेट कर सकते हैं। तो मैं टिंकर कैड डॉट कॉम में जाकर यहाँ सर्किट्स को क्लिक करके क्रिएट अ न्यू सर्किट कह रहा हूँ और टिंकर कैड में फिर हमारे को बहुत सारे फिजिकल कंपोनेंट्स मिलते हैं और हमारे को प्रोग्रामेबल कंपोनेंट्स भी मिलते हैं जैसे micro:bit और आर्डुइनो। तो इस प्रोजेक्ट के लिए मैं पहले एक micro:bit ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ प्रोग्रामिंग एरिया पे और एक ब्रेडबोर्ड को ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ और फिर मैं एक सर्च कर रहा हूँ एक LED के लिए। तो मैं एक LED को भी यहाँ पे ला रहा हूँ और आर दबा के मैं इसकी पोजीशन को ठीक कर रहा हूँ और LED को मैं ब्रेडबोर्ड से जोड़ रहा हूँ। तो ब्रेडबोर्ड में ये जो पावर की रेल्स हैं माइनस और प्लस, ये पीछे से एक मेटालिक स्ट्रिप से इस तरीके से कनेक्टेड हैं, जो ये ग्रीन आपको लाइन दिख रही है, और इधर जो रेल्स हैं वो आपस में इस तरीके से कनेक्टेड हैं। अगर मैं एफ वन में अगर कोई कंपोनेंट ऐड करता हूँ तो by default G one, H one, I one, J one ये भी आपस में कनेक्टेड हैं। तो यहाँ पर हम सबसे जो पहला प्रोग्राम लिख रहे हैं वो बहुत सिंपल सा प्रोग्राम है। हमारी LED का जो ग्राउंड है, यानी कि जो, जो छोटी टांग है, कैथोड जो है, हम उसको ब्रेडबोर्ड के नेगेटिव रेल से कनेक्ट कर रहे हैं और नेगेटिव रेल आपस में जुड़ी हुई है। तो मैं micro:bit से मैं एक तार को भी नेगेटिव रेल में डाल रहा हूँ और बटन वन दबा के मैं इसको ब्लैक कलर कर रहा हूँ, क्योंकि टिपिकली हम ग्राउंड को जो है वो ब्लैक से डिपिक्ट करते हैं। फिर मैं एक पिन ज़ीरो, micro:bit की पिन ज़ीरो से एक वायर लेके आ रहा हूँ और इसको मैं LED के एनोड यानी कि पॉजिटिव जो टर्मिनल है उससे कनेक्ट कर रहा हूँ और बटन टू दबा के, कीबोर्ड में बटन टू दबा के उसका कलर रेड कर रहा हूँ। तो ये जो है ये हमारा एक सिंपल सा सर्किट बन गया है जहाँ हमने इस LED को अपने micro:bit बोर्ड से कनेक्ट कर दिया है। तो हमें यहाँ करना क्या है कि हमें एक छोटा प्रोग्राम लिखना है कि जब हम बटन ए दबाएं तो micro:bit जो है वो पिन ज़ीरो को करंट सप्लाई कर दे।
और बटन बी दबाएँ तो उस पिन पिन ज़ीरो को करंट सप्लाई करना बंद कर दे। तो ये प्रोग्राम लिखने के लिए फिर मैं टिंकर कैड में यहाँ कोड में जा रहा हूँ और कोड में हमारे को ये डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस मिलती हैं ऑन स्टार्ट फॉर एवर जो हमने मेक कोड वेबसाइट में भी देखी हैं। तो मैं इनको डिलीट कर रहा हूँ, ड्रैग एंड ड्रॉप करके मैं इनको डिलीट कर रहा हूँ। और फिर मैं कह रहा हूँ कि हमारी जो इनपुट है वो होगी ऑन बटन ए प्रेस्ड। और जब बटन ए प्रेस होगा तो हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि ये जो पिन ज़ीरो है इसमें करंट सप्लाई शुरू हो जाए। तो इसके लिए मैं आउटपुट में जाके प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ digital write pin zero to high, और मैं इसको इस ऑन बटन ए प्रेस्ड के प्रोग्रामिंग ब्लॉक के अंदर डाल रहा हूँ। डिजिटल मोड में जब हम micro:bit में किसी पिन को करंट सप्लाई करते हैं तो हम कहते हैं कि वो पिन का स्टेट जो है वो हाई हो गई है, और ऑफ करते हैं तो यहाँ ये ड्रॉप डाउन से हम सिलेक्ट कर सकते हैं, तब हम कहते हैं कि वो पिन जो है वो लो हो गई है। और वैसे ही micro:bit में यहाँ ये हमारे पास G P I O pins हैं, general purpose input output pins हैं, और अगर आप ये पी ज़ीरो वाला ड्रॉप डाउन दबाओगे तो आपको ये P zero, P one, P two, जो P zero, P one, P two जो मेन पिन्स हैं वो मिल जाती हैं, जिनमें कि हम बाद में एलिगेटर क्लिप ऐड कर सकते हैं। जो ये छोटी वाली पिन्स हैं ये भी G P I O pins हैं, पर इनको यूज़ करने के लिए हमारे को micro:bit को एक और बोर्ड में डालना पड़ता है जिसको ब्रेकआउट बोर्ड कहते हैं। तो अभी हम सिंपल प्रोग्राम लिख रहे हैं कि हम कह रहे हैं कि जब बटन ए प्रेस होगा तो पिन ज़ीरो को हाई कर देना, और इसी को हम डुप्लीकेट कर रहे हैं और हम कह रहे हैं कि अगर बटन बी प्रेस होगा तो पिन ज़ीरो को लो कर देना, यानी कि उसमें करंट सप्लाई जो है उसको रोक देना। अब टिंकर कैड में फ़ायदा क्या है कि हम सिमुलेट करके देख सकते हैं इस सर्किट को। तो मैं ये कोड्स को हटा के सर्किट सिमुलेट कर रहा हूँ और यहाँ पर ये पीछे हमारे को micro:bit के बाकी कंट्रोल्स मिल रहे हैं, अगर हम शेक करें, टिल्ट करें एट्सेट्रा। बट अभी तो हमारा सिंपल प्रोग्राम है, हम कह रहे हैं बटन ए दबाओ तो हमारी LED on हो रही है और बटन बी दबाओ तो LED off हो रही है। ये जो थोड़ा एक वार्निंग का साइन आ रहा है वो आ रहा है कि हमारे को, हम LED में ज़्यादा करंट सप्लाई कर रहे हैं तो ये LED की लाइफ ज़्यादा नहीं चलेगी, ये फूक जाएगी। आइडियली हमारे को यहाँ पे एक रजिस्टर ऐड करना चाहिए, पर अभी मैं सिंपल प्रोग्राम लिखने के लिए रजिस्टर ऐड नहीं कर रहा हूँ। तो बटन बी दबाओ तो LED off और बटन ए दबाओ तो LED on.
अब इस प्रोग्राम को हम टिंकर कैड पर तो हम एज अ सिंपल सिमुलेशन देख रहे हैं, पर हम अपने कोड को micro:bit पर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो मैं स्टॉप सिमुलेशन करके यहाँ ये डाउनलोड द कोड का बटन दबाओ तो एक हेक्स फाइल जो जनरेट होती है वो आपके पीसी या लैपटॉप पे सेव हो जाएगी और फिर आप अपने micro:bit को जब पीसी लैपटॉप से कनेक्ट करोगे तो वो एज अ एक्सटर्नल ड्राइव दिखेगी। micro:bit आपको एज अ एक्सटर्नल ड्राइव दिखेगा और फिर आप जैसे एंड्रॉयड फ़ोन में फ़ाइल ट्रांसफ़र करते हो वैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो अभी ये फॉर सम रीज़न मुझे कंपाइलेशन एरर दिखा रहा है कि ये हेक्स फाइल जनरेट नहीं हो रही है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम यही जो हमने कोड लिखा है हम इसको मेक कोड में भी बना सकते हैं। तो मैं make code dot microbit dot org पर हूँ। यहाँ पर केवल एक ही प्रॉब्लम है कि हम जब कोई फिज़िकल सर्किट बनाएंगे, जैसे हम अभी LED ऐड कर रहे हैं, तो उसको हम यहाँ सिमुलेट नहीं कर सकते हैं। जो हमने यहाँ पर कोड लिखा है on button A pressed, on button B pressed, हम इस कोड को यहाँ पर भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इनपुट पे जाके कह रहा हूँ ऑन बटन ए प्रेस्ड, फिर एडवांस में जाके मैं यहाँ पर पिन्स के प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स देख रहा हूँ और यहाँ से मैं same command digital write pin zero, तो यहाँ पर पिन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो का मतलब है लो और वन का मतलब है हाई। तो मैं कह रहा हूँ पहले मैं पिन को हाई कर रहा हूँ और फिर मैं इसी को डुप्लीकेट कर रहा हूँ और फिर मैं कह रहा हूँ कि on button B pressed P zero का जो स्टेट है उसको लो कर दो, यानी कि उसकी वैल्यू ज़ीरो कर दो। अब ये जो हमारा प्रोग्राम है हम इसको अपने micro:bit पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो micro:bit को अपने क्रोम ब्राउज़र में मेक कोड से कनेक्ट करने के लिए मैं ये तीन डॉट दबा के कह रहा हूँ कनेक्ट द डिवाइस, और फिर मैं micro:bit को सिलेक्ट करके कह रहा हूँ कनेक्ट। तो यहाँ ये जो आइकॉन है, जो इस वक्त डाउनलोड की आइकॉन है, जब ये कनेक्ट हो जाएगा तो ये एक यूएसबी की आइकॉन में बदल जाएगी, यानी कि अब मेरा micro:bit क्रोम ब्राउज़र के थ्रू मेरे मेक कोड से कनेक्टेड है। और अब जब मैं डाउनलोड करूँगा तो ये फ़ाइल सीधी मेरे micro:bit में डाउनलोड हो रही है और ये जो ब्लिंकिंग लाइट है वो बता रही है कि फ़ाइल ट्रांसफ़र हो रही है मेरे micro:bit पर। उसके बाद मैं एक LED ले रहा हूँ और मैं LED में जो प्लस और माइनस है उनसे कन्वेंशन फॉलो करते हुए प्लस पॉइंट से ये एक एलिगेटर क्लिप लगा रहा हूँ प्लस पर, और LED के नेगेटिव टर्मिनल से एक मैं ब्लैक वायर लगा रहा हूँ और अब मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। जो हमने प्रोग्राम लिखा है उसके हिसाब से पिन ज़ीरो से मैं कनेक्ट कर रहा हूँ पॉजिटिव टर्मिनल, और जो नेगेटिव है मैं उसको ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो अब जब मैं बटन ए दबाता हूँ तो मेरी LED जल जाती है और बटन बी दबाता हूँ तो वो ऑफ हो जाती है। हम इसी प्रोग्राम को और एनहांस कर सकते हैं। तो मैं पहले टिंकर कैड में आपको दिखाता हूँ। हम अब क्या प्रोग्राम लिखना चाहते हैं कि जब बटन ए प्रेस हो तो ये जो LED है ये पाँच बार ब्लिंक करे। सबसे पहले मैं ये बटन बी की कमांड जो है इनको डिलीट कर रहा हूँ। और फिर हम क्या चाहते हैं कि जो बटन ए प्रेस हो तो पहले जो पिन ज़ीरो है वो हाई हो जाए, फिर वो थोड़ी देर हाई रहे, फिर लो हो जाए और ये जो है ये पाँच बार रिपीट हो। तो इसके लिए मैं पहले बेसिक में जाके वेट का ब्लॉक ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि in milliseconds wait for half a second, so 500 milliseconds, और फिर मैं इसको डुप्लीकेट करके यहाँ कह रहा हूँ कि सेट द पिन लो। तो हम अभी क्या प्रोग्राम लिख रहे हैं कि जब बटन ए प्रेस करेंगे तो पहले डिजिटल पिन ज़ीरो, जो ये पिन ज़ीरो है micro:bit की, इसको हाई कर देना, यानी कि इसमें करंट सप्लाई कर देना। 500 मिली सेकेंड्स यानी हाफ अ सेकेंड वेट करना, फिर पिन ज़ीरो को लो कर देना यानी उसमें करंट सप्लाई रोक देना, और फिर 500 मिली सेकेंड्स वेट करना। और हम चाहते हैं कि ये जो प्रोसेस है ये पाँच बार रिपीट हो। तो उसके लिए मैं कंट्रोल में जाके यहाँ से रिपीट का ब्लॉक ला रहा हूँ। ये सब कुछ मैं रिपीट के ब्लॉक में डाल के रिपीट का block when button A press पे डाल रहा हूँ, और यहाँ मैं कह रहा हूँ maybe let's say four times repeat करना। तो इसको हम पहले टिंकर कैड में सिमुलेट करके देख सकते हैं। तो मैं स्टार्ट सिमुलेशन करके बटन ए दबा रहा हूँ तो जो मेरी LED है वो चार बार ब्लिंक कर रही है। हम इसी कोड को मेक कोड में भी लिख सकते हैं। तो मैं मेक कोड में ये बटन बी वाला कमांड जो है इसको डिलीट करके इसको डुप्लीकेट कर रहा हूँ, और फिर मैं बेसिक में जाके एक पॉज की कमांड ला रहा हूँ, pause for half a second.
और ये पूरा जो है मैं इसको एक रिपीट लूप में डाल रहा हूँ कि जब बटन ए प्रेस हो तो चार बार रिपीट करना, डिजिटल पिन ज़ीरो को पहले हाई करना फिर लो करना। अब हम इस प्रोग्राम को फिर से अपने micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो ये मेरा ऑलरेडी कनेक्टेड है तो मैं सीधा इसको ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। और ट्रांसफ़र होने के बाद अब जब मैं micro:bit में जाके बटन ए दबाता हूँ तो जो हमारी LED है वो चार बार ब्लिंक करती है। ऑफ कोर्स जैसा टिंकर कैड हमारे को वार्निंग साइन दे रहा था, आइडियली हमारे को इसके बीच में एक रजिस्टर ऐड कर देना चाहिए ताकि जो हमारी LED है वो लंबी चले और वो फ्यूज़ ना हो। तो आई होप आपको इस वीडियो से थोड़ा आइडिया मिला कि micro:bit से आप कैसे सिंपल फिजिकल सर्किट्स को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर हमने LED को कनेक्ट किया है। आने वाले वीडियोस में हम इसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स ऐड करेंगे, जैसे मोटर्स, सर्वो मोटर्स, सेंसर्स और दूसरे कंपोनेंट्स।